नमस्कार, मैं डॉक्टर जितेंद्र कुमार आपका JK Biology Class में स्वागत करता हूं। और आज के हम इस वीडियो में Light Reaction के बारे में और समझेंगे कि कैसे Light Reaction के दौरान दो photosystem first and second involve होते हैं और किस तरीके से इलेक्ट्रॉन का फ्लो होने के बाद Non Cyclic Photophosphorylation में एटीपी और एनएडीपीएच जनरेट होता है, साथ साथ Cyclic Photophosphorylation में एटीपी ही ओनली जनरेट होता है। और यह इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट डिफरेंट प्रोटीन के थ्रू होता है और यह प्रोटीन का सीरीज काफी महत्वपूर्ण है और इसे सवाल पूछे जाते हैं। तो आइए हम लोग इस Light Reaction को समझने के पहले कुछ प्रकाश संश्लेषण की बेसिक बातों को समझते हैं। जैसा आप लोग जानते हैं कि प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के दौरान पौधे भोजन बनाते हैं और यह प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया दो स्टेप में संपन्न होती है, Light Reaction और दूसरा step dark reaction. Light Reaction की जो प्रक्रिया है उस दौरान एटीपी और एनएडीपीएच का निर्माण होता है और उस समय आपकी लाइट की आवश्यकता होती है। दूसरी बात, एटीपी और एनएडीपीएच का यूटिलाइज डार्क रिएक्शन के दौरान प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन करके फूड बनाने के काम में आता है। और अब हम देखते हैं कि Light Reaction होता कहाँ पर है। तो Light Reaction की जो प्रक्रिया है वह ग्रेना में संपन्न होता है और डार्क रिएक्शन की प्रक्रिया स्ट्रोमा में संपन्न होता है। तो आइए अब हम लोग Light Reaction को समझते हैं। इसको समझने के पहले एक बात और समझना है, फोटो सिस्टम फर्स्ट और सेकंड। तो Light Reaction में जो फोटो सिस्टम मैंने भी बताया कि ग्रेना में इन्वॉल्व होते हैं, तो ये फोटो सिस्टम कहाँ लोकलाइज्ड होते हैं इसे सवाल पूछा जाता है। तो फोटो सिस्टम फर्स्ट और सेकंड जो लोकलाइज्ड होते हैं थैलोक्वाइड मेम्ब्रेन पर। थैलोक्वाइड कहने का मतलब क्या हुआ कि एक सिंगल यूनिट और मल्टीपल थैलोक्वाइड मिलके ग्रेना का निर्माण करते हैं। तो इस मेम्ब्रेन पर फोटो सिस्टम फर्स्ट और फोटो सिस्टम सेकेंड दोनों इन्वॉल्व रहते हैं मेम्ब्रेन पर। ध्यान रखना है कहाँ पर, थैलोक्वाइड के मेम्ब्रेन पर फोटो सिस्टम फर्स्ट और सेकेंड दोनों लोकलाइज्ड होते हैं।
जबकि स्ट्रोमा लेमली जो डिफरेंट तरह के ग्रेना को कनेक्ट करता है, इसके मेम्ब्रेन पर आप पाएंगे कि फोटो सिस्टम फर्स्ट ही मौजूद रहता है। फ्रिक्वेंटली फोटो सिस्टम फर्स्ट मौजूद होता है। आइए अब हम लोग देखते हैं कि कैसे इन फोटो सिस्टम का यूटिलाइज करके एटीपी और एनएडीपी जनरेट होता है। तो सबसे पहले हम लोग Light Reaction के Non Cyclic प्रोसेस को समझते हैं। Non Cyclic मतलब एक बार इलेक्ट्रॉन रिलीज हुआ तो फिर वो दोबारा लौट के नहीं आता है। जैसे आप यहाँ देखते हैं Non Cyclic Photophosphorylation में दोनों फोटो सिस्टम इन्वॉल्व होते हैं, फोटो सिस्टम सेकेंड और फोटो सिस्टम फर्स्ट दोनों इन्वॉल्व होते हैं। और ये जो पूरा रिएक्शन है कहाँ पर लोकलाइज्ड हो रहा है आप देख सकते हैं, इस मेम्ब्रेन पर लोकलाइज्ड हो रहा है, यहीं पर जो रिएक्शन होना है हो रहा है। तो जैसे ही आपका लाइट आता है, फोटो सिस्टम सेकेंड जो है वहां से इलेक्ट्रॉन एक्साइट होते हैं और इलेक्ट्रॉन एक्साइट होने के बाद आपका इस इलेक्ट्रॉन की कमी को या पूरा कौन करते हैं, वाटर का हाइड्रोलिसिस जो इलेक्ट्रॉन रिलीज करते हैं और फोटो सिस्टम सेकेंड या पी सिक्स एटी को देते हैं। तो कभी-कभी फोटो सिस्टम सेकेंड को हम लोग वाटर स्प्लिटिंग फोटो सिस्टम या कॉम्प्लेक्स के नाम से भी जानते हैं। ये सवाल पूछा जा सकता है। जैसे ही इलेक्ट्रॉन एक्साइट होता है ये डिफरेंट कंपोनेंट के थ्रू मूव करते हुए आगे बढ़ता है। तो कैसे देख सकते हैं, P H E Q, Q A, Q B, cytochrome B six complex और प्लास्टोसाइनिन। और ये इलेक्ट्रॉन जो फोटो सिस्टम सेकंड से रिलीज हुआ है ये फोटो सिस्टम फर्स्ट के पास आता है और आने के बाद यह भी लाइट के बढ़ने के बाद, लाइट के बाद क्या होता है, एक्साइट होता है और एक्साइट होने के बाद ये इलेक्ट्रॉन आगे डिफरेंट प्रोटीन कॉम्प्लेक्स के थ्रू बढ़ते हुए आगे जाता है। और जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन की जो कमी होती है या इलेक्ट्रॉन जब रिलीज हो गया तो ये इलेक्ट्रॉन ये फोटो सिस्टम सेकेंड के द्वारा दिया जाता है और फाइनली इसको वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स या वाटर के टूटने के बाद ये इलेक्ट्रॉन रिलीज करते ये दिया जाता। तो हम यहाँ देखते हैं क्या कि जैसे ही फोटो सिस्टम फर्स्ट के पास आता है और ये डिफरेंट मॉलिक्यूल्स के through A zero A one complex है, ये F E X complex, F E A, F E B और lastly F T ferredoxin, F N R और लास्टली जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है आपका एन ए डी पी एच। तो हमने यहाँ देखा क्या कि cyclic Non Cyclic के दौरान इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट डिफरेंट कॉम्प्लेक्स के थ्रू होता है और अल्टीमेटली वो इलेक्ट्रॉन एन ए डी पी एच के द्वारा अपटेक कर लिया जाता है। और इस परिस्थिति में आप देखेंगे कि यहाँ पर एटीपी का निर्माण होता है इस स्टेप में इस, और एन ए डी पी एच का भी निर्माण होता है। कभी-कभी होता क्या है कि ये इलेक्ट्रॉन जो मूव करते हुए आगे बढ़ रहे थे लास्टली एन ए डी पी एच के पास जाते हैं या अपटेक कर लिया जाता है। लेकिन कभी-कभी ये एफ डी जो देख रहे हैं, फेरोडॉक्सिन देख रहे हैं, ये इलेक्ट्रॉन एन ए डी पी एच को ना दे के आपका cytochrome B F six complex को दे देते और इस परिस्थिति में आपका एन ए डी पी एच का निर्माण नहीं हो पाता है और ऐसे साइकिल को हम लोग cyclic के नाम से जानते हैं। इलेक्ट्रॉन एक साइकिल में कंटिन्यूअस घूमते रहता है। जैसे आपका देखिए एफ डी से cytochrome B six complex, plastocyanin, photosystem first, photosystem excited first और ये कॉम्प्लेक्स के थ्रू घूमते हुए फिर साइटोक्रोम बी सिक्स कॉम्प्लेक्स के पास आता है। तो यहाँ पर होता क्या है कि इस परिस्थिति में ओनली एटीपी ही जनरेट होता है। तो हमने यहाँ दो बातें देखी और सीखी। पहली बात है कि अगर इलेक्ट्रॉन वाटर से रिलीज हुआ और ये डिफरेंट मॉलिक्यूल के थ्रू मूव करते हुए अल्टीमेटली एन ए डी पी एच के पास पहुंच जाते हैं, तो इसको हम लोग Non Cyclic Photophosphorylation कहते हैं और इस प्रक्रिया के दौरान एटीपी और एन ए डी पी एच का निर्माण होता है। दूसरी बात है, अगर ये एफ डी एन ए डी पी एच के पास ना आके फिर बी सिक्स कॉम्प्लेक्स के पास आता है और ये cyclic में मूव करते हैं इस तरीके से, तो ओनली एटीपी का निर्माण होता है। तो ये फोटो सिस्टम, अब जो अगला सवाल कंसिस्टेंट पूछा जाता है कंपटीशन में कि ये cyclic Photophosphorylation कहाँ पर होता है। तो cyclic Photophosphorylation में हम देख रहे हैं कि फोटो सिस्टम वन इन्वॉल्व है, जबकि Non Cyclic में दोनों फोटो सिस्टम इन्वॉल्व है। और मैंने आपको बताया था कि ये फोटो सिस्टम फर्स्ट और सेकंड दोनों इन्वॉल्व होते हैं, तो यहाँ पर जो हम लोग बोल सकते हैं कि Non Cyclic Photophosphorylation होता है। और यहाँ स्टोमा लेमली में क्योंकि फोटो सिस्टम फर्स्ट ही है तो यहाँ पर क्या होता है, cyclic वाले फोर्थ स्टेप होते हैं। अब एक और सवाल कंसिस्टेंट पूछा जाता है कि क्या कारण है कि cyclic और Non Cyclic की जरूरत है। पूर्णतः यह बातें स्पष्ट नहीं है, लेकिन एक बात बताया गया है कि cyclic जो आपने एटीपी और एनएडीपीएच का निर्माण किया, फर्दर कार्बन डाइऑक्साइड का फिक्सेशन यूटिलाइज किया जाता है, लेकिन उस प्रक्रिया के दौरान आपका ज्यादा एटीपी की रिक्वायरमेंट होती है, तो उस प्रक्रिया में पूरा करने के लिए, इट उस कमी को पूरा करने के लिए और सिर्फ cyclic Photophosphorylation किया जाता है। मतलब cyclic इलेक्ट्रॉन, मतलब इस तरह से इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं और ओनली एटीपी जनरेट करते हैं। तो दूसरे फोटो सिस्टम फर्स्ट को कभी-कभी एनएडीपीएच प्रोड्यूसिंग फोटो सिस्टम भी बोला जाता है। और ये कहाँ लोकलाइज होते हैं, स्ट्रोमा लेमली में। और आइए हम इससे संबंधित कुछ सवाल को देखते हैं। इससे पहले एक बात और समझ लेते हैं कि मैंने आपको बताया था कि ये फोटो सिस्टम आपका जो सेकंड है और वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स के नाम से भी जानते हैं, तो ये डिफरेंट तरह के प्रोटीन्स इसमें होते हैं और खास करके जब इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है तो डिफरेंट प्रोटीन के थ्रू ये मूव करते हैं। और ये जो कॉम्प्लेक्स है, खास करके दो प्रोटीन D one and D two काफी महत्वपूर्ण है। और एक ऐसा कॉम्प्लेक्स है नॉन हीम आयरन, मतलब इसमें आयरन कंटेनिंग ग्रुप नहीं होते हैं। और इस तरीके से अल्टीमेटली ये जो इलेक्ट्रॉन है ये किसको देता है, प्लास्टोक्यूनिन को, जैसा कि हमने यहाँ पर देखा था कि ये अल्टीमेटली प्लास्टोकाइनिन को देते हैं। ये पूरा जो कॉम्प्लेक्स है वास्तव में मेम्ब्रेन में स्टैक्ड है, मेम्ब्रेन में स्टैक है, जैसा मैंने आपको बताया था कहाँ पर मेम्ब्रेन, इस तरीके से मेम्ब्रेन में पूरा स्टैक है। और ये दोनों प्रोटीन काफी महत्वपूर्ण हैं। आइए हम लोग इसे संबंधित अब सवाल को समझते हैं।
यह सवाल 2016 में पूछा गया दिसंबर में। काफी सिंपल है। आपसे पूछा जा रहा है कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट होते हैं, इलेक्ट्रॉन कैरियर्स होते हैं, Z scheme की तरह ऑर्गेनाइज होते हैं, तो आपको बताना है direction of flow of electron. तो आप बता सकते हैं कि कौन सा जो स्टेटमेंट है सही है। अब देखते हैं P six eight zero photo system, ये फोटो सिस्टम सेकेंड की बात की जा रही है और ये पी सात सौ फोटो सिस्टम फर्स्ट की बात की जा रही है। तो आप देख सकते हैं कि, कि फोटो सिस्टम जो सेकंड है plastoquinone P Q A P Q B के पास इस तरीके से नहीं जाता है। इसके पहले एक और मॉलिक्यूल्स रहता है पी ओ जीरो जो पी के यू और क्यू के बाद पहले आता है। तो जो स्टेटमेंट ये सही है। ठीक उसी तरीके से अगर इसकी बात करें तो पी सात सौ जो A one A one A zero A one complex के बाद आता है। और इसको भी ध्यान रखना है, X A B, X A B iron sulphur का कॉम्प्लेक्स है, याद रखना ये बात, X A B complex X A B. तो अगर आप ये देखें तो आपका जो आंसर हो जाएगा इस तरीके से, आपका ये जो सी है जो करेक्ट है, और कौन करेक्ट है आपका ये जो बी है वो करेक्ट है। ऐसा नहीं होता ए जीरो के बाद। तो इस तरीके से आपका आंसर क्या है, ये सही। ठीक उसी तरीके से आप ये दूसरा सवाल देखिए, ये भी क्या है, electron transport during light reaction thylakoid membrane and the chloroplast के बारे में किया जा रहा है। तो आपको बताना है कि कैसे फोटो सिस्टम सेकेंड जो काम कर रहे हैं, तो पी सिक्स एट जीरो से कहाँ जाते हैं, प्लास्टोक्यूनिन और साइटोक्रोम बी सिक्स कॉम्प्लेक्स और प्लास्टोसाइनिन के पास जाते हैं। आप देख सकते हैं इसको, अगर याद है तो अच्छी बात है, नहीं तो ध्यान रखना है। तो ये प्लास्टोसाइनिन और, और प्लास्टोक्यूनिन कॉम्प्लेक्स के पहले से प्लास्टोसाइनिन के पास जाते हैं। तो इस तरीके से आंसर जो आपका हुआ फोर आंसर हुआ। ऐसा नहीं होता है क्यूनिन के बाद प्लास्टोसाइनिन, पहले इसके पास जाता है प्लास्टोक्यूनिन से, तब इसके बाद ये आता है। अब देखते हैं कुछ और सवाल को देखते हैं। यह सवाल जून में पूछा गया है, पूछ रहा है Z scheme के बारे में, और ये कैसे बिल्कुल मिलता जुलता सवाल है। तो यहाँ पर हम देखते हैं पी सिक्स एक जीरो स्टार मतलब एक्साइटेड, एक्साइटेड हो गया, और एक्साइटेड होने के बाद आपका फियोफाइटिन क्यू ए और B cytochrome B six complex P C और पी सेवन हंड्रेड, ये स्टेटमेंट क्या है, बिल्कुल सही है। ठीक उसी तरीके से अगर इसकी बात करें पी सात सौ फाइलोक्विनोन आयरन एक्स ए बी और एफ डी फेरोडक्सिन, ये भी क्या है, सही है। लेकिन अगर हम ये देखें तो इसमें लैक है कि ए बी एक्स, ऐसा नहीं है, ध्यान रखना, कंफ्यूज नहीं होना है। एक्स ए बी, पहले आयरन से सल्फर का एक्स कंपोनेंट, फिर अलग ए और बी कॉम्प्लेक्स जो आर है, तो ये आपका स्टेटमेंट गलत है। और ठीक उसी तरीके से अगर इसकी बात करें तो ये भी आपका स्टेटमेंट जो है क्या है, गलत है। क्यू ए क्यू बी, तो इस तरीके से जो आपका जो सही आंसर हुआ आप देखेंगे कि आपका सी और डी हुआ, तो इस तरीके से आपका सी डी थर्ड आंसर सही हुआ। अभी पूछ रहा है अगला सवाल जो 2014-12 में पूछा गया है जून में, photosystem second function light dependent water plastoquinone oxidoreductase, what are the name of the two protein reaction center protein that binds the electron transport transfer photosynthetic group such as photosystem second, pheophytin and plastoquinone। ये आपका जो मैंने अभी डिस्कस किया था ये प्रोटीन डी वन और डी टू इन्वॉल्व होते हैं, तो इस तरीके से इसका आंसर सेकंड हुआ। अगर आप वीडियो को लाइक करते हैं तो शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना कमेंट कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। यह हमें नए वीडियो बनाने के लिए इंकरेज करता है। Thank you for watching the video.